सिक्षा क्रांती लाएंगे हम आगे बढ़ते जाएंगे जोते जगा कर ग्यान की हम सबको राह दिखाएंगे प्यारे बच्चों सिक्षा क्रांती चैनल में आपका स्वागत है आज हम अपने पठे पुस्ताक जरोखा का पाट पांच खाएं मोज मनाएं का पेज नंबर 34 करेंगे तो देखिए बच्चों पेज नंबर 34 में सोचो चाटो और लिखो तो बच्चों इस वीडियो को आप सरूँ से लेकर आन तक जरूर देखना ताकि पेज नंबर 34 में जो दिया है वो आपको अच्छी तरह समझ में आ जाए और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक करना और अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल सिक्ष्या करांथी को जरूर सब्सक्राइब करना तो चलो बच्चों शरू करते हैं पेज नंबर 34 सोचो चाटो और लिखो पहले में सोचना है नीचे कुछ सबत दिये उनमें से चाटना है और फिर आगे दिखना है नीचे दी गई सूची में पेड़ पोदों से मिलने वाली चीजों के चारो और हारे रंग से और पस्वों से मिलने वाली चीजों के चारो और लाल रंग से गोला बनाओ खाली स्तानों पार खाने की कुछ और चीजों के नाम भी लिखो उन पर भी गोला लगाओ तो नीचे हमें कुछ वस्तूओं के नाम दिये हुए है जो कुछ हमें पस्वों से मिलती है और कुछ पेड़ पोदों से मिलती है तो उनके उपर जो हमें पेड़ पोदों से मिलती है उस पर क्या है हारे रंग से और पस्वों से मिलने वाली चीज़ों की चारों लाल रंग से गोला बनाना है तो देखिए पहले हम जो पेड़ पोदों से मिलने वाले चीज़े हैं उनके उपर हम हारे रंग से गोला बनाते हैं तो दूद है दूद हमें कहां से मिलता है पेड़ पोदों से पस्वों से ये पस्वों से मिलता है गाजर गाजर हमें किसे मिलती है पेड़ पोदो से उसके बाद चीनी चीनी किसे भी बनती है गन्ने से और गन्ना क्या होता है पेड़ पोदो की स्रेणी में आता है तो चीनी भी हमें पेड़ पोदो से मिलती है पनीर पनीर किसे बनता है दूद से और दूद हमें किसे मिलता है पस्वो से तो ये पेड़ पोदो में न आटा किस से बनता है अनाज से और अनाज किस से निकलता है कहां से मिलता है पेड़ पोदो से तो रोटी है वो भी हमें पेड़ पोदो से मिलती है उसके बाद उपर है सहद सहद कहां से मिलता है हमें सहद कहां से मिलता है सहद मदुमक्यों से मिलता है और मदुमक्यां कहां से लेके आती है, वो फूलों से लेके आती है, और फूल किसके होते हैं, वो पेड़ पोदों के होते हैं, तो सहथ भी हमें पेड़ पोदों के जो फूल होते हैं, वहां से मिलता है, पालक, पालक सबजी है, तो ये भी पेड़ पोदों से मिलती है, मास मचली, तो यहां पे तो न से, सेव, सेव के पोदे से हमें सेव मिलता है, दलिया, दलिया की चीज़ से बनता है, गेहूं से, तो गेहूं कहां से मिलता है, पेड़ पोदो से, उसके बाद है सरसों का तेल, तो सरसों क्या होता है, पेड़ पोदा, तो जो सरसों का तेल होता है, वो सरसों के, जो दाने होत उससे निकलता है प्याज ये भी हमारा पेड़ पोदे से मिलता है गुड गुड हमारा गन्ने से मिलता है और गन्ना पेड़ पोदो किछनेडी में आता है पपीता पपीता फल है जो एक पपीते के पोदे पर लगता है मुंगफली ये भी पेड़ पोदे से मिलती है में और ल लसी किस से बनती है बच्छों लसी बनती है दूद से और दूद कहां किस से मिलता है पस्वों से तो लसी हमारी पेड़ पोदों से नहीं मिलती अब बाकी जो सबत बच्छे हैं दूद यह में कहां से मिलता है पस्वों से पनीर यह दूद से बनता है और दूद पस्वों से मि पाचली ये भी जानवरों से मिलता है उसके बाद दस्ती ये दूद से बनता है और दूद पस्वों से मिलता है यहाँ पे कुछ और हमें लिखना है और उन पर भी गोल दाइरे लगाना है तो और जैसे आलू बूरा कार्न ब्रेड मास और गी तो ये ये सबी किस चीज से मिलते है आलू है वो हमारा पेड पोदा पोदो से मिलता है बूरा किस से बनती है चीनी से चीनी किस से बनता है गन्ना से और गन्ना गन्ने से वो पेड पोदा है खांड इसी पर गार भूरा की तरह खांड बनती है वो भी गन्ने से बनती है ब्रेड ब्रेड किस से बनता है आटे से आटा अनाज से और अनाज कहां से मिलता है पेड पोदो से मास ये हमें जानवरों से या फिर पस्वों से मिलता है घी घी कहां से निकलता है लसी से और लसी दूद से और दूद किस से मिलता है पस्वों से तो ये जो मास है इस पे हरा नहीं आएगा बलकि क्याएगा लाल क्योंकि हमें पस्वों से मिलने वाले चीजों को लाल रंग से करना है और घी ये भी पस्वों से मिलता है तो ये दोन्यों क्या होएंगे पस्वों से बाकि ये क्या है पेड़ पोदो से तो बच्चो आपको ये अपनी पुस्तक में करना है पूरा और इसी परकार हारे और लाल रंग से इनके उपर सरकल लगाने हैं आपके को चोर सब्द हमें दिखने हैं और इसकी फोटो अपने टीचर के साथ जरूर सेयर करनी है तो बच्चो आज बस इतना ही बाई बाई